नमस्कार आप देख रहे हैं HBR News विहार के एक मध्य वर्गी किसान का बेटा जो की 200 से भी ज़्यादा एल्बम में गाने गाकर भोजपूरी सिनेवा जगत में स्वरोहत बटो रहे हैं आपको बता दे कि भोजपूरी सिनेवा जगत के सुपरस्टार सिंगर और एक्टर सिवेश मिश्रा सेवी से हमारे समधाता ने खास बाच्चित की देखिए नमस्कार मैं हूं उपेश कमार और आप देख रहे हैं अचिवे निवच्चित मैं इस वक्त भोजपूरी सुपरस्टार सिंगर अभिनेता सिवेश मिश्राजी के आवास पे हूँ और आए हम उनसे बाच्चित करते हैं और बाच्चित में यह जानकारी मिलेगा कि सिवेश मिश्राजी जो कम ही दिनों में पूरे विहार में उस पूरी जगत में काफी नाम कुना चुके हैं इसके पीछे क्या ख्यासत थासियत थे क्या विश्यस्ता है आई उस सक से आपको नमस्ते प्रणाम सभी लोगों को तो यह है सिवेश मिश्राजी सबसे पहले एच्पी नियू चैनल को आपका स्वागत जी बहुत बहुत धन्यवाद एच्पी नियू चैनल वाले जितने भी आमारे नियूज को देखते हैं आप सबों को प्रणाम है वही चैना आशीस है आप लोगों का शिवाद ऐसे हम समों को मिलता रहे यही कामना है मारे तो शिवेश जी आपने किस तरीके से आप कला कारी के छेतर में देश्या आपके मंग में विचार आया कि आप कला का छेतर है इसको चुलिया यह विचार तब आया जब मैं लगभग के छे साल का था और देव घर जा रहा था रास्ते में सभी लोग आ रहे थे तो मुझे भी गाने की इक्षा हुए तो मैं गाने लगा तो हुआरे पापा ने बहुत खुशी जता है कि हाँ अच्छी बात है गाओ अच्छा लग रहा है सभी लोग खुश हुए तो उस दिन से प्रेटना मुझे जाने लगा की ने गाना चाहिए बहुत लोग बोड़ी की गाना चाहिए तो मैं गाने लगा तो आप इंकर बन ले इसे पर आप की स्कुली सिख्छा कहां से प्राप्त है अपने गाओं अहियापूर बच्वारा पिभुस लाजिला के इंतरगत बिहार में अपड़ता है औ यहीं से हमने सिख्छा प्राप्त किया सरकारी स्कुल से उस समय बहुत 為म बगाईब से अपने आपने लगभग 200 से उपर गाने हमने गा चुके है यूटूब पर आप दिख देख सकते हैं भोजपुरी में लगभग 200 से उपर होगा, हिंदी लगभग 5-6 गाने हों में हमारे, मैथली में भी 2-3 गाने हैं अच्छे अच्छे, तो आपने लिगना भी अग्लम मताया है, हमें सबसे सूपर हिट जो गाना होगा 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 फंसार सूपर हिट गानां बहुत सारे लोग जानते भी होगा, और जो नहीं जानते हैं, वो भी जाने, मैं तरिवाद मुहबबत को भूल जाएऊँगा, हमाँ सहर सोंग हिंदी सोंग, वेव कंपनी के माधियम से आया था वो सोंग, मैं तरिवाद मुहबबत को भूल ग्याया है बिल्कुल उची रखते हैं कोई भी इंसान अगर मॉबाइल है तो यह जोई नहीं कि केवल पून से बात ही होता है मार्टसर भी होता है उसमें फेस्बूक भी होता है इसलिए मॉबाइल का काम है सारे कामों को हिंडल करना मॉबाइल पर गैम भी खेलते हैं इंसान तो एक कलाकार है कलाकार ऐसा नहीं है कि केवल गाना ही गास एक्टिंग भी कर सकता है हीरो भी बन सकता है अगर उसके पास प्रस्णाल्टी हो वो भी आप सभी लोगों का दिया हुआ तो अच्छा अगर आप अग्टिंग भी रखते हैं तो अल्म बनाएंगा एक फिल्म अबनाएंगा एक फिल्म हमने किया आदर्नी अबरे भ्रियामिया कस्यप जी के साथ संया इरिक्सा वाला उसके बाद अभी मेरा बात चल रहा है हमारे भीया है संजीप स्री बास्तब जिनका बहुत सारा मुवी पवन सिंग का किया हुआ है उनसे बात चली है अब कुछ अच्छा होका देखने को मिल सकता है यह उमीद है और आपनों कासे बात रहे तो आपने जब यह बहुत सारे कलाकाल है और खासका गोजपूरी में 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 बहुत सारे कलाकाल है उसमें सबसे बड़ा महजपूरी जगत है काफी हाईडाइड हुआ जगत है और वो मुझे स्वंवर का पुड़ा सा याद है यह फिल्म था सया हमार सया हमार इसा ही कल कि तुछ फिल्म था महुष्टिवारी जी नेतर के आयद चे तो आपने जितने भी मैंने सुपरस्टार सब का नाम बता है इस समय से किन के साथ आप जादा पुड़ा है मैं पवन भया के साथ काम किया हूँ बहुत सारा स्टेज में खेसारी भया के साथ किया हूँ, कल्लू भाई के साथ किया हूँ, रितेस पांडे के साथ किया हूँ, दुन्यन भया के साथ किया हूँ जो भी है निरगुआ जी को छोड़कर सभी लोगों से मिला हूँ, स्टेज किया हूँ, मनोज तिवारी भया के साथ भी किया हूँ तो कि यह सब है, सभी लोगों के साथ मुखा मिला है, इस सब के सबसे बड़े हगदाद, हमारे जो भी लोग सुनते हैं, हमको जानते हैं, उनका आशिरबात हमारी साथ है। तो यह आपने ज्यादा तरौ जया है, हिरोहिन में, जैसे मतवब हिरोहिन हो गई, आक्छणा नहीं हो गई, तमरपाली भूले और बहुत सारे एक्टर हैं, मल्ला के साथ हैं। इरोईन में सबसे जादा मैंने अक्षरा सिंग के साथ काम किया और खाजय गागवानी के साथ काम किया इसके सबसे बड़े दावेदार हमारे आदर नीए टिंकु भया है जिन्होंने मुझे यहां तक लाने में बहुत उनका सहयोग रहा टिंकु भया को ऐसे हमारा प्यार मिल और आप किनको सरे देना चाहेंगे एक सिवेश मिस्रा जो गाउंग से पढ़ाई शुरुआ किये और अकलाकारी में आज उस मुकाम पे पहुचे हुग जो पहचान के मोदा देना चाहेंगे आप जो आज तक पहुचे हैं सबसे बना सरे हमको पहुचाने में बहुत सारे लोगों का हाथ है और कहता है कि दुनिया में जब इंसान आगे बढ़ता है तो किसी ना किसी औरत का हाथ है लेकिन हमारे साथ ऐसा नहीं है ना औरत का हाथ है ना किसी लगकी का हाथ है किसी का भी याद नहीं है हमारे बहुत सारे भाईयों का हाथ है मेरे उपड़ और उसमें लगभग हमारे साथ 70 से 75 लोग हैं लगका में जो हमारे उम्र के हैं कुछ हमसे बड़े हैं कुछ छोटे हैं जिन्होंने जितोर मेहनत किया मेरे लिए और इस जितोर मेहनत को जैसे पेश्बूक पर वो अपना फोटो नहीं लगाते हैं मेरा फोटो लगाते हैं वाटसेप पर अपना फोटो नहीं लगाते हैं जब भी गाना मेरा रलीज होता है हर जगा वो परचार परसाथ करते हैं अच्छा हुआ, तो हम ये नाराजगी को जरूर दूर करेंगे और उनको अपने साथ रखेंगे, ताउम्र जैसे एक दोस्त एक दोस्त को रखता है, सभी लोगों से मेरा यही निवेधन है, कि आप सब लोग दिल से इस भाई को मानें और प्यार दें, मैं उमीद करता हूँ, कि आप सबों का दामन में कभी नहीं छोड़ सकता, क्योंकि आप ही लोग हमारे लिए हैं। जिन्दगी के बारे में मैं यही कहूँगा, कि भगवान ने बहुत बुरे दिन दिखाए थे, जब यह घर भी नहीं था मेरे पास रहने को, जोपरी में हम सभी मा, पापा, हम तिन भाई, बहन नहीं हमारे पास थे, और वो ऐसे हम लोग ऐसे जिन्दगी को बिताते हैं, बिता रहे थे उस जोपरी में, जब बरसात होती थी तो पानी चूता था सरीर पर, फिर भी वो ऐसे ही जिन्दगी को बिताते थे, हमारे पापा किसान के तौर पर जिन्दगी बिताते थे, और वो निम्बू का खेती करते थे, उस निम्बू की खेती को करके मैं, दलसीं स्राय बजार में बेचने जाता था उस निम्बू को, वो दिन्याद है मुझे, और मैं निम्बू बेचता था, तो एक वगल में कोजी सुच्स था, जहां पे अच्छे-च्छे पकमान बनते थे, समोसा, लिट्टी, रसमाधरी, रसकदम, एक से एक बढ़कर आइट कोजी सुच्स में खाया, उस समय कोई नहीं पहचानते थे, कोजी सुच्स के जो भी थे, कोई नहीं पहचानते थे, समय में खाया उसके बाद फिर, एक दिन ऐसा हुआ कि पैसा नहीं था गया तो मैं खाने के लिए पहुचा मेरे पास पैसे थे नहीं, और मैं गया तो मैं धार रख लिज़े उन्होंने काँ पैसा उधार में नहीं खिलाता आउ मैंने का मैं अप्य। आप जैकेट रख लिजे मैं आऊं गा तो फिर लेंगा हुआ मैं पwert टेने चाथा वर argues सिकना जो राज ढेवा नीट था। तो हमने उनके पास उनके जो ओनर थे, कोजी सुषक, हमने यु बात रखी, क sleeves हम आपके हाये थे पहले एक बार, और ऐसा ऐसा बात था, तो उन्होंने कहा कि हां मुझे याद हूँ, मैं बला मैं वह ही था, आप मेरा जैकेट दे सकते हैं का उन्होंने कहा जैकेट तो नहीं है लेकिन आपका वो प्यार अभी तक मेरे पास रखा होगा मैंने उस पैसे के बदले अच्छे पैसे दिये उनको और फिर उनसे हमारी अच्छी मित्रता होगी आज मैं जब भी जाता हूँ तो वहाँ सारे स्टाफ और ओनर भी खरे मिलते हैं हाजूर कर ये इंसान के लिए सबसे बड़ी बात होती है कभी इंसान को ये भूलना नहीं चाहिए कि कोई इंसान उसके लिए कितना क्या कुछ किया अगर कोई इनसान इस बात को भूलता है तो वह आशान मंद होता, आशान मंद होना चाहिए इनसान को कि किसी का भी आखैंद भूलना नहीं तो आपका जो लाइफ गरीवी से घुजरा और आपने गरीबी को काफी करीब से दिख्या है तो आपने देखा कि अममु समी जो आते माध मोड़ी कई नम्पयोर मनली किसान निवार से जाना पहचाना नाम हो चुका है तो सिभेश फिष्ञाथी तो पूरा आज करना वाकि है इसलिए मैं खुद को नहीं बोल सकता बस इतना कहता हूं कि लोगों का प्यार मिले जो लोग मेरे साथ हैं मुझे प्यार करते हैं उनका अशिरवाद हमेशा मुझे चाहिए और मैं इतना विश्वाश इलाता हूँ अगर मैं जिन्दा रहूँगा तो आपके नाम आपके सहरत को हमेशा उचा करते हैं बस एक सीड़ी हमने चढ़ा है अभी अभी तो 99 पे सीड़ी चर्णा बाकी हूँ यही बात है हाँ एक सोंग हमने गाया था कल चाहर पहुत दिन पहले अपने ही चैनल सिवेश मिश्र ऑपिसियल चैनल से वो सोंग रिलीश हूआ गाना था तो थोड़ा सा दुन गुना करके हमारे गर्षक को बहुत अपना जी कलाकार है हम लोग तो कहीं भी सुग हो जाते हैं ऐसे ही बोलना नहीं पड़ेगा अजिए को सोंग है राखी के दीन है आई बेहनों ने भाई को बुलाई राखी के दीन है आई बेहनों ने भाई को बुलाई कैसी किसमत को मैंने है पाई सावन की ये है विदाई क्यों सुना है ये मेरी कलाई सावन की ये है विदाई क्यों सुना है ये मेरी कलाई यह बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपने गाया और यह जो गाना सिदेश मिस्राजी गाये हैं इस गाने के अगर गौर से आप सुनेंगे तो काफी दर्ध है इस गाने में और सिदेश मिस्राजी साफ साफ इन हम तो कहा ही था कि इनके पास बहन हैं लेकिन बहन ना होने का जो कमी है वो साफ-साफ इस काने में आपको तिक्हाई देगा शुनाई देगा आपको तरह रह सकाने में और भथकुरी में जो काना काए है जो सबसे लोग प्रिये गाना चुआ से ओवरु लुदूना के सिनाने कि दो सारा के नाम के में हंदीरा चाईबू कि दो सिंगार कजी डोली चाधी जाईबू भूल के सिवेस बाला प्यार के जाना जा उठी तोहरा यार के जाना जा उठी तोहरा यार के यह बहुत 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 आपने गाया अजर सिवियर जे अगर आप कलाकारी में नहीं हो तो आप और क्या बनना चाहता है। और कुछ भी में बनना नहीं चाहता था। अजर कभी मैंने सोचा ही नहीं हमारे पिता जी नहीं जब मेरे पापा की स्थितित्र एलाइसी एजेंट से मेरे पापा और वो बहुत महनत किया है उहोंने हम लोगों को बनाने के लिए यह घर जो आप देख रहे हैं यह घर एक गढठा था उस गढठे को भरते भरते पिता अबरने यहां तर् पहुच आया कि आज हम लोग रहते हैं तो बारिस होती है लेकिन बर्सा का साइद हमने यह नहीं दिखा कि हमारे छट से उपर कभी पाoolरी नीचे लिटा हो और हमारे सरसोंने नहीं देखा वह भुग मैं खुश नसीव हूँ कि हमारे माँ पापा जैसा मुझे माँ पापा मिले और मैं उम्मीद करता हूँ इस वर से कि सातो जन्म मैंसे माँ बाप हर किसी को मिले और मेरे भाईया है वो मेरे लिए बहुत प्यारे हैं और मैं उनके बारे में क्या बता हूँ वो इतने प्यारे हैं मुझे डरते रहते हैं हमेशा और कुछ न कुछ गलती हमेशा मेरे बारे में भोलते हैं सिवेश यह गलती है आपकी यह गलती है इसको सुधार कीजिए मैं कोशिश करता हूँ कि हमेशा से उनका प्यार मिले मापापा का प्यार मिले और जितने भाई मुझे प्यार करते हैं ज उनका जो फुरू में जो भड था बीकुल भूस अगर था टूटा हुआ घर था उर उनके मतबसे बर्षात का मौसम आता था तो ये जो बर्षा का जो बानी होता था इंके घरे में आधा लेकिन आज जो इनका घर है प्लेज़ का फूरा सा केमरा को घुमा दख्या देखिये और आज और पहले वाला सिवेश मिश्रादी का जो पूराना घर था उन घर थोड़ा से हम देखते हैं भूमते हैं कि उन तहर में क्या-क्या विशेस्ता थी जिन्हों नहीं बताया था यह देखिए मेरा सबसे पुराना तुलसी चोड़ा जिस जो हमारे हिंदूर की दिवात नहीं पर मां पूजा करती थी जादी पूजा करते हैं वो सारे लोग और यह मेरा घर यह घर पुरा मतलब देख लीजे यह पुराना सा ताटी वो तो पुराना है यह सब-सब कुछ लगवक फिल्म भी बात चल गई है फिल्म भी आयेगा और मानभ जब लगाता है पत्तर पानी बन जाता है इंसान जोड लगाना चाहिए, फिल्म भी आएगा मेरा और लगवक 40-50 गाने भी आएगा, जो T-Series से होंगे, वेव कंपनी के मादम से होंगे, और सबसे पहला मेरा लक्ष T-Series की तरफ है, जो T-Series का मेरा गाना आएगा, उसके बाद ही अब मेरा कुई भी गाना आएगा, जो बहुत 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 ब हूं जिनके माध्यम से आप आज मेले हैं और आपको भी बहुत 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 दने बाद आपके HBN News चैनल को सब्सक्राइब करें और लाल बटन दबाएं और वेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इनका कोई भी वीडियो हमारे जैसे अंगीनत तलाकार आएं में इनके चैनल के माध्यम से आप लोग देखें और प्यारा शप्यारा बाद है एक तका राज चलेगा हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी उचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी महुआ विधान सभा शेत्री के दोनों प्रखंड के अलतरगत विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल केम्प लगा कर लोगों की सेवा मिर्तत पर कोरोना जैसे महामारी को आए हुए पाँच महिने हो गए जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंध है लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिल लेगे हुए है अपने अस्पताल के माध्यम से पिछले पाँच महिनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का वितरन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी के खिलाप सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वितरन क्यू करी विचार ठीक तो है नितिश कुमार, डॉक्टर आस्मा परवीन, प्रदेश महासचीव जदियू बिहार, श्व्यभावी विधायक प्रत्याशी, महुआ विधान सभा 126 संस्थान, मिशा क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली